हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK study circle में। दोस्तों, आज है रविवार और आज के स्पेशल वीडियो में UK study circle की टीम आपके लिए लेकर आई है जनवरी से दिसंबर तक के संपूर्ण करंट अफेयर्स का भाग तीन। दोस्तों, इस वीडियो में हम भाग दो से आगे के 50 क्वेश्चंस को डीपली डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही हम कल पूछे गए सवाल को डीपली डिस्कस करेंगे और सबसे अंत में होगा क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज का सवाल। दोस्तों, यदि आपने अभी इसका भाग एक और भाग दो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी भाग दो और भाग एक की वीडियो देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आज रविवार है तो तीन बजे UK study circle द्वारा यूकेएसएससी पर आधारित परीक्षा का लिंक हमारे टेलीग्राम चैनल पर डाला जाएगा, वहां से आप परीक्षा दे सकते हैं। दोस्तों, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर UK study circle search करके भी हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो जिस किसी को भी ये परीक्षा देनी हो वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले और तीन बजे वहाँ पे जाके वहाँ पे जाके लिंक पर क्लिक करके परीक्षा दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, आज का पहला सवाल है, 2020 में किन्हें राष्ट्रीय कृषि विज्ञान अकादमी में फेलो बनाया गया है? और आपके ऑप्शन हैं A doctor Laxmikant, B doctor Arvind Sharma, C doctor R S Khurana या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी doctor Laxmikant. Friends, doctor Laxmikant Vivekananda पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के निदेशक हैं। दोस्तों, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना 1924 में कलकत्ता में की गई थी और 1936 में इसे अल्मोड़ा स्थानांतरित किया गया था। फ्रेंड्स, इसके संस्थापक डॉक्टर बोसी सेन थे। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं दूसरे सवाल की ओर। किस देश की दूसरी सर्वोच्च चोटी के मार्ग का नाम उत्तराखंड में कार्यरत आईएएस के नाम पर रखा गया है? और आपके ऑप्शन है A Switzerland, B France, C Spain या फिर डी जर्मनी। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी स्पेन। फ्रेंड्स, स्पेन में दूसरे सर्वोच्च शिखर का नाम मजिस्ट्रेट पॉइंट रखा गया है। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं तीसरे सवाल की ओर। खबरों में रहे उत्तराखंड के महेश कुमार किस क्षेत्र से संबंधित हैं? और आपके ऑप्शन हैं ए खेल, बी नृत्य, सी राजनीति या फिर डी लोक गायन। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी लोक गायन। फ्रेंड्स, महेश कुमार उत्तराखंड के सुपरस्टार लोक गायक हैं। हाल ही में इनका नया गीत उड़ घिनौड़ी धारमा लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स, घिनौड़ी चिड़िया हाल में विलुप्ति के कगार पर है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं चौथे सवाल की ओर। हाल ही में किस जिले के देवी मंदिर में पाताल भुवनेश्वर जैसी गुफा की खोज की गई है? और आपके ऑप्शन है A Chamoli, B Pithoragarh, C Almora या फिर डी चंपावत। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी पिथौरागढ़ में। फ्रेंड्स, पिथौरागढ़ के खनपर गांव में पाताल भुवनेश्वर जैसी गुफा की खोज की गई है। दोस्तों गुफा के अंदर छोटे छोटे शिवलिंग, सफेद पत्थर और जलधारा मिली है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं पांचवें सवाल की ओर। हाल ही में फेम इंडिया एशिया पोस्ट के 50 उम्दा विधायकों में उत्तराखंड के किस विधायक को शामिल किया गया है? और आपके ऑप्शंस हैं A Ritu Khanduri, B Arvind Chauhan, C Munna Singh Chauhan या फिर डी ए व सी दोनों। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी ए व सी दोनों, यानी रितु खंडूड़ी और मुन्ना सिंह चौहान। यमकेश्वर ब्लॉक पौड़ी की विधायक रितु खंडूड़ी को सुधारवादी कैटेगरी में और विकासनगर ब्लॉक देहरादून के विधायक मुन्ना सिंह चौहान को पर्पजफुल कैटेगरी में उम्दा विधायक चुना गया है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की ओर। दी उत्तराखंड एथेनॉल प्लांट कहाँ स्थापित किया जाएगा? और आपके ऑप्शन है A Pantnagar, B Bajpur, C Haldwani या फिर डी देहरादून। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी बाजपुर में। फ्रेंड्स 100 KLDP क्षमता का एथेनॉल प्लांट बाजपुर में स्थापित किया जाएगा। यह भारत सरकार के एथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल कार्यक्रम के तहत 2022 तक पेट्रोल में 10 प्रतिशत एथेनॉल मिलाने के लक्ष्य के तहत शामिल किया गया है। दोस्तों एथेनॉल के इस्तेमाल से लगभग 35% तक कम कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का उत्सर्जन होता है। तो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं सातवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड में सेंटर फॉर ग्लेशियरोलॉजी प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया है, वह किस संस्थान में चलाया जा रहा था? और आपके ऑप्शन हैं A Graphic Era Hill University, B Bhagwant Global University, C Wadia Himalaya भूविज्ञान संस्थान या फिर डी इफ्फाई विश्वविद्यालय। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी वाडिया हिमालय भूविज्ञान संस्थान। फ्रेंड्स ग्लेशियरों के अध्ययन के लिए 4 जुलाई 2009 से यह अभियान चलाया जा रहा था। दोस्तों Wadia Institute of Himalayan Geology की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में अड़सठ में दिल्ली विश्वविद्यालय में की गई थी और अप्रैल 1976 में इसे देहरादून में स्थापित किया गया। तो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में 100 से कम शहरी निकायों वाले राज्यों की श्रेणी में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? और आपके ऑप्शंस हैं ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा या फिर डी चौथा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी तीसरा।
फ्रेंड्स, झारखंड के बाद हरियाणा और हरियाणा के बाद उत्तराखंड का इसमें स्थान है। फ्रेंड्स, सिटीजन फीडबैक श्रेणी में छावनी क्षेत्र अल्मोड़ा को तीसरा स्थान मिला है और पहला स्थान नंदप्रयाग नगर पंचायत को मिला है। दोस्तों, पचास हजार से एक लाख आबादी वाले शहरों की श्रेणी में पिथौरागढ़ को अट्ठावनवां स्थान मिला है। सबसे स्वच्छ शहर इंदौर, जो कि लगातार चौथी बार सबसे स्वच्छ शहर रहा है, और उसके बाद सूरत, उसके बाद नवी मुंबई। दोस्तों, देश की बावन छावनियों में से लैंसडाउन छावनी को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। स्वच्छता सर्वेक्षण की शुरुआत 2016 में की गई थी। फ्रेंड्स, सर्वेक्षण केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय द्वारा किया जाता है और वर्तमान मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं नौवें क्वेश्चन की ओर। कौन सा राज्य अपने स्टार्टअप पोर्टल का केंद्र सरकार के स्टार्टअप पोर्टल में एकीकरण करने वाला पहला राज्य बन गया है? और आपके ऑप्शंस हैं A Uttar Pradesh, B Uttarakhand, C Madhya Pradesh या फिर डी गुजरात। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी उत्तराखंड। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड के किस पर्वतारोही द्वारा वर्ष 2020 में मैन वर्सेस वाइल्ड शो में भाग लिया गया? और आपके ऑप्शंस हैं A Sheetal Raj, B Karan Gwal, C Lavraj Dharmasaktu या फिर डी तासी नुंगशू मलिक। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी तासी नुंगसी मलिक। फ्रेंड्स, 2013 में तासी नुंगसी मलिक ने दुनिया की सर्वोच्च चोटी माउंट एवरेस्ट फतेह की थी। दोस्तों, ये ये दक्षिणी और उत्तरी ध्रुव भी फतेह कर चुकी हैं। बेयर ग्रिल्स के शो मैन वर्सेस वाइल्ड में इको चैलेंज फिजी में इन्होंने भाग लिया था। दोस्तों, इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार 2020 से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड के किस स्कूल को स्टार अटल ऑफ इंडिया के लिए चयनित किया गया है? और आपके ऑप्शंस हैं ए राजकीय इंटर कॉलेज पीपलकोटी, बी राजकीय आदर्श इंटर कॉलेज हवालबाग, सी राजकीय बालिका इंटर कॉलेज मुंशियारी या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी राजकीय आदर्श इंटर कॉलेज हवालबाग। फ्रेंड्स, राजकीय आदर्श इंटर कॉलेज हवालबाग को अल्मोड़ा की Atal tinkering lab star Atal of India के लिए चयनित किया गया है। Friends, Atal dashboard, Atal mission centre, Atal community day में प्रदर्शन के आधार पर इसका चयन किया गया है। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं बारहवें क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 में उत्तराखंड से संबंधित कौन खिलाड़ी शामिल हैं? और आपके ऑप्शंस हैं ए जसपाल राणा, बी विशेष भृगुवंशी, सी राहुल अवारे या फिर डी ए व बी दोनों। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी ए व बी दोनों, यानी जसपाल राणा और विशेष भृगुवंशी। फ्रेंड्स, भारतीय जूनियर निशानेबाज कोच जसपाल राणा को द्रोणाचार्य पुरस्कार जो कि रेगुलर कैटेगरी में मिला है और भारतीय बास्केटबॉल टीम के कप्तान विशेष भृगुवंशी को 2020 के अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, जसपाल राणा टिहरी के रहने वाले हैं और इनका उपनाम है गोल्डन बॉय। फ्रेंड्स, इन्हें पद्मश्री और अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, जबकि विशेष भृगुवंशी मूल वाराणसी उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और ये बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं। दोस्तों, अब बढ़ते हैं तेरहवें क्वेश्चन की ओर। हाल ही में जारी निर्यात तत्परता सूचकांक ईपीआई में हिमालयी राज्यों में कौन शीर्ष पर रहा? और आपके ऑप्शन हैं A Arunachal Pradesh, B Sikkim, C Uttarakhand या फिर डी हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी उत्तराखंड। फ्रेंड्स, सरकारी थिंक टैंक नीति आयोग द्वारा पहली बार जारी रैंकिंग में उत्तराखंड पहली स्थान पर रहा है। निर्यात सुविधाओं के आधार पर राज्यों को रैंकिंग दी गई थी। फ्रेंड्स, इसमें प्रथम स्थान पर गुजरात है, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पर तमिलनाडु, जबकि हिमालयी राज्यों में पहले स्थान पर उत्तराखंड, दूसरे स्थान पर त्रिपुरा और तीसरे स्थान पर हिमाचल प्रदेश है। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं चौदहवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड का पहला माइग्रेटरी बर्ड कम्युनिटी रिजर्व कहाँ बनाया जा रहा है? और आपके ऑप्शन हैं A Nainital, B Bajpur, C Pantnagar या फिर डी चमोली। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी बाजपुर में। दोस्तों, बाजपुर उधम सिंह नगर जिले में स्थित है। वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 9 मई को मनाया जाता है और 2020 में इसकी थीम थी बर्ड्स कनेक्ट our world. तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं पंद्रहवें क्वेश्चन की ओर। दुर्लभ रिंग टेल कैट उत्तराखंड के किस स्थान पर देखी गई है? सॉरी, रिंग टेल कैट। और इसके ऑप्शन हैं ए कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, B Nanda Devi biosphere reserve, C Jolly Grant airport या फिर डी नैनी सैनी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी जॉली ग्रांट एयरपोर्ट में। दोस्तों, जॉली ग्रांट एयरपोर्ट क्षेत्र में फॉरेस्ट टीम द्वारा दुर्लभ रिंग टेल कैट का रेस्क्यू किया गया। दोस्तों, इसका वैज्ञानिक नाम बेसेरिकस एस्टूटस एस्टूटूस है और यह रैकून फैमिली का मैमल है। दोस्तों, यह मूल रूप से नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में शामिल है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं सोलहवें क्वेश्चन की ओर। हाल ही में उत्तराखंड में किस नदी के पुनर्जनन अभियान को ई लेट्स उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया है? और आपके ऑप्शन हैं A Kuchgarh, B Ganga, C Ramganga या फिर डी कोसी। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी कोसी नदी को। फ्रेंड्स, वाटर इनोवेशन समिट दो, 2020 के तहत कोसी नदी पुनर्जीवन अभियान को ई लेट्स उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कोसी पुनर्जनन अभियान के जनक प्रोफेसर जीवन सिंह रावत हैं। दोस्तों, कोसी पुनर्जनन अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं लक्ष्य सेन। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं सत्रहवें क्वेश्चन की ओर। खबरों में रहे एथलीट विनय शाह उत्तराखंड के किस जिले से संबंधित हैं? और आपके ऑप्शन हैं A Almora, B Pithoragarh, C Nainital या फिर डी चंपावत। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी अल्मोड़ा से। दोस्तों, एथलीट विनय शाह द्वाराहाट निवासी हैं और फ्रांस में ये भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। खेल दिवस के मौके पर ये अंतर्राष्ट्रीय दौड़ में शामिल थे। दोस्तों, इन्होंने 6 घंटे में तिहत्तर किलोमीटर की दौड़ पूरी की। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं अठारहवें क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किन्हें सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय का पहला कुलपति नियुक्त किया गया है? और आपके ऑप्शन हैं A Kritika Pandey, B Ashwini Chaudhary, C Narendra Bhandari या फिर डी अभिनव कुमार। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी नरेंद्र भंडारी। दोस्तों, सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय 1973 तक आगरा विश्वविद्यालय से संबंध था। 1973 में इसे कुमाऊं विश्वविद्यालय के गठन के साथ ही इसे संगठन महाविद्यालय का दर्जा दिया गया। दोस्तों, मार्च उन्नीस सौ चौरानबे में इसे परिसर का दर्जा मिला और 2001-2002 में इसका नाम सोबन सिंह जीना परिसर रखा गया। 2016 में उत्तराखंड आवासीय विश्वविद्यालय की भी स्थापना की गई। दोस्तों, बद्री दत्त पांडे पीजी कॉलेज बागेश्वर और लक्ष्मण महर कॉलेज पिथौरागढ़ इसके परिसर होंगे। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं 19वें क्वेश्चन की ओर। किस जिले में टी नाइन्टी व टी सेवेंटी टू टैंक के फायरिंग कंट्रोल सिस्टम का निर्माण किया जाएगा? और आपके ऑप्शंस हैं A Chamoli, B Dehradun, C Pithoragarh या फिर डी टिहरी। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी देहरादून में। दोस्तों, मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत फायरिंग कंट्रोल सिस्टम को देहरादून में तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं बीसवें क्वेश्चन की ओर। देश के कौन से टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या सर्वाधिक है? और आपके ऑप्शन हैं A Kaziranga Assam, B Corbett national park Uttarakhand, C Bandipur Karnataka या फिर डी कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड। दोस्तों, देश में कुल 50 टाइगर रिजर्व हैं, जिसमें से सर्वाधिक बाघ कार्बेट नेशनल पार्क में हैं, जिनकी संख्या है दो सौ छियासठ। दोस्तों, कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना 1936 में की गई थी। आ, हाल ही में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए द्वारा बाघों की गणना की गई और एनटीसीए द्वारा ही की जाती है। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं 21वें क्वेश्चन की ओर। किस धाम में आस्था पथ नाम से दिव्यांग श्रद्धालुओं के लिए सुविधाजनक रास्ता बनाया गया है? और आपके ऑप्शन है A Badrinath, B Kedarnath, C Jageshwar या फिर डी हेमकुंड। और दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी केदारनाथ में। फ्रेंड्स, इसके बाद बढ़ते हैं बाईसवें क्वेश्चन की ओर। प्रधानमंत्री द्वारा स्वामित्व योजना की घोषणा कब की गई? और आपके ऑप्शन हैं ए 25 फरवरी 2019, बी 24 अप्रैल 2019, सी 25 जनवरी 2020 या फिर डी 24 अप्रैल 2020। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी 24 अप्रैल 2020 को। फ्रेंड्स 24 अप्रैल 2020 को पंचायती राज दिवस के अवसर पर स्वामित्व योजना की घोषणा प्रधानमंत्री द्वारा की गई थी। इस योजना के उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति का रिकॉर्ड बनाना और उन उसका मालिकाना हक तय करना है। दोस्तों पहले चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत छह राज्यों उत्तर प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और महाराष्ट्र में इसे लागू किया गया। दोस्तों उत्तराखंड के तीन जिले पौड़ी, हरिद्वार, उधम सिंह नगर के गांवों में पहले सर्वे कराया गया। दोस्तों इसका संचालन पंचायती राज मंत्रालय, राज्यों के पंचायती राज विभाग और भारतीय सर्वेक्षण विभाग द्वारा किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं तेईसवें क्वेश्चन की ओर। खबरों में रही गुंजन बाला किस खेल से संबंधित है? और आपके ऑप्शन है A golf, B boxing, C taekwondo या फिर डी कुश्ती। और फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी ताइक्वांडो। दोस्तों गुंजन बाला बागेश्वर की रहने वाली हैं और 2018 से बागेश्वर की उपक्रीड़ा अधिकारी भी हैं। 2001 में राज्य स्तरीय ताइक्वांडो प्रतियोगिता में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। 2006 में 26वीं राष्ट्रीय जूनियर नेशनल ताइक्वांडो प्रतियोगिता में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। 2006 में वियतनाम में ताइक्वांडो वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व भी किया है। दोस्तों ये उत्तराखंड की पहली महिला ताइक्वांडो खिलाड़ी हैं। 2019-20 में इन्हें तिलू रौतेली पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं चौबीसवें क्वेश्चन की ओर। प्रदेश का पहला हॉर्टी टूरिज्म सेंटर कहां बनाया जा रहा है? और आपके ऑप्शन है A Pithoragarh, B Chamoli, B Dehradun, C Chamoli या फिर डी नैनीताल। और फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी पिथौरागढ़ में। दोस्तों हॉर्टिकल्चर को टूरिज्म से जोड़ने के लिए हॉर्टिकल्चर सेंटर्स की स्थापना की जा रही है और पिथौरागढ़ के बड़ाबे गांव में इसके लिए भूमि चयनित की जा चुकी है। फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं 25वें क्वेश्चन की ओर। स्वदेश हेरिटेज सर्किट योजना के तहत अल्मोड़ा के किस स्थान को चयनित किया गया है? और आपके ऑप्शन हैं A Katarmal, B Jageshwar, C Ranikhet या फिर डी ए व बी दोनों। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी ए व बी दोनों। दोस्तों स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन उद्योग का विकास किया जा रहा है। फ्रेंड्स अल्मोड़ा के कटारमल, अल्मोड़ा जिले के कटारमल और जागेश्वर धाम का इसके तहत विकास किया जाएगा। दोस्तों स्वदेश दर्शन योजना की शुरुआत 2015 में की गई थी और यह योजना 100% केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है।
दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं 26वें क्वेश्चन की ओर। हाल ही में जारी राज्य व्यापार सुधार कार्य योजना 2019 में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा? और आपके ऑप्शन हैं ए दसवां, बी आठवां, सी ग्यारहवां या फिर डी तेरहवां। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी ग्यारहवां। दोस्तों, राज्य व्यापार सुधार कार्य योजना 2019 में प्रथम स्थान पर आंध्र प्रदेश रहा, दूसरे पर उत्तर प्रदेश, तीसरे पर तेलंगाना और उत्तराखंड का इसमें ग्यारहवां स्थान रहा और उत्तराखंड के बाद बारहवें स्थान पर दिल्ली था। दोस्तों, निर्माण परमिट, श्रम कानून, पर्यावरण पंजीकरण, सूचना तक पहुंच और जमीन उपलब्धता, साथ ही सिंगल विंडो सिस्टम मानदंडों पर इस योजना के तहत आकलन किया गया था। दोस्तों, अब बढ़ते हैं सत्ताईसवें क्वेश्चन की ओर। खबरों में रही सिक्योर हिमालय परियोजना किसके सहयोग से चलाई जा रही है? और आपके ऑप्शन है A UNEP, B UNDP, C WWF या फिर डी यूनेस्को। और फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी यूएनडीपी। दोस्तों, यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत सिक्योर हिमालय परियोजना 2 अक्टूबर 2017 से चलाई जा रही है। दोस्तों, इसमें चार राज्य उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और सिक्किम शामिल हैं। फ्रेंड्स, यह एक छह वर्षीय योजना है जो कि 2017 से 2023 तक चलाई जाएगी। दोस्तों, इसके तहत पहली बार स्नो लेपर्ड की गणना की गई थी और देश का पहला snow leopard conservation centre Gangotri national park Uttarkashi में खोला गया था। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं अट्ठाईसवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड संस्कृत अकादमी का नया नाम क्या होगा? और आपके ऑप्शन हैं ए उत्तराखंड संस्कृत शिक्षा शोध संस्थान, बी उत्तरांचल संस्कृत संस्थानम, सी उत्तराखंड संस्कृत शिक्षा या फिर डी उत्तराखंड संस्कृत संरक्षण अकादमी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी उत्तरांचल संस्कृत संस्थानम। फ्रेंड्स, उत्तराखंड संस्कृत अकादमी की स्थापना 20 दिसंबर 2002 को की गई थी। इसके अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं और इसके वर्तमान उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रेमचंद शास्त्री हैं। दोस्तों, इसका कार्यस्थान हरिद्वार स्थित जयराम आश्रम संस्कृत महाविद्यालय होगा। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं उनतीसवें क्वेश्चन की ओर। प्रदेश का पहला थैलस गार्डन कहाँ स्थापित किया जा रहा है? और आपके ऑप्शन हैं A Nainital, B Gopeshwar, C Kapkot या फिर डी मुंशियारी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी मुंशियारी में। दोस्तों, पिथौरागढ़ के मुंशियारी तहसील में उत्तराखंड का पहला थैलस पार्क बनाने का प्रस्ताव रखा गया है। थैलस पादप जगत की सबसे निचली श्रेणी में आने वाला एक शाक है। दोस्तों, इसमें जड़, तना और पत्ती का अभाव पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं तीसवें क्वेश्चन की ओर। हाल ही में एनएसओ द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2017-18 तक साक्षरता के स्तर पर उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा है? और आपके ऑप्शन हैं ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा या फिर डी चौथा। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी तीसरा।
दोस्तों, एनएसओ यानी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार देश की औसत साक्षरता लगभग 77.7% है। फ्रेंड्स, इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन केरल राज्य का रहा है, जिसकी साक्षरता दर 96.2% है। दूसरे स्थान पर दिल्ली रहा है, जहां साक्षरता दर उनासी, नवासी, सॉरी, नवासी परसेंट है और तीसरे स्थान पर उत्तराखंड रहा है, जिसकी साक्षरता दर है 87.6%। दोस्तों, सबसे खराब प्रदर्शन आंध्र प्रदेश का रहा है। राष्ट्रीय स्तर पर महिला साक्षरता दर 70.3% है और पुरुष साक्षरता दर 84.7% है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं 31वें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव कौन हैं? और आपके ऑप्शन हैं A Manish Rawat, B Mahima Mahim Verma, C Ravindra Desai या फिर डी प्रदीप पंत। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी महिम वर्मा। दोस्तों, सीएयू यानी सीएयू यानी क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ उत्तराखंड, इसकी स्थापना 2000 में की गई थी। 13 अगस्त 2019 को इसे बीसीसीआई द्वारा मान्यता दी गई थी। इसका मुख्यालय रायपुर देहरादून में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष जोत सिंह गुनसोला हैं। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं 32वें क्वेश्चन की ओर। भारत में ऑर्किड की दुर्लभ प्रजाति किस राज्य में मिली है? और आपके ऑप्शंस हैं A Uttarakhand, B Uttar Pradesh, C Tamil Nadu या फिर डी महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी उत्तराखंड में। दोस्तों, चमोली जिले में सप्तकुंड ट्रैक जो कि 3800 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, घनश्याल उडियार गुफा के पास ऑर्किड प्रजाति का दुर्लभ फूल रिपेरिस, लिपेरिस पिग्मिया खोजा गया है। फ्रेंड्स, भारत में 124 वर्ष पहले यह सिक्किम और पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में देखा गया था। दोस्तों, यह I U C N की रेड लिस्ट में शामिल है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं 33वें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड सरकार ने किस विभाग को आसूचना संगठन यानी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन घोषित किया है? और आपके ऑप्शन है ए पुलिस विभाग, बी आईबी विभाग, सी सतर्क सतर्कता विभाग या फिर डी रक्षा विभाग। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी सतर्कता विभाग। दोस्तों, सतर्कता विभाग एवं सतर्कता अधिष्ठान इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन आरटीआई के दायरे के बाहर कार्य कर सकता है। फ्रेंड्स, उत्तराखंड सतर्कता अधिष्ठान की स्थापना 2002 में हुई थी। इसका मुख्यालय देहरादून में स्थित है और इसके वर्तमान डायरेक्टर वी विनय कुमार हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं 34वें क्वेश्चन की ओर। किस राज्य में निवासियों को संस्कृत सिखाने के लिए राज्य भर में संस्कृत ग्राम स्थापित किए जाने हैं? और आपके ऑप्शन हैं A Punjab, B Bihar, C Uttar Pradesh या फिर डी उत्तराखंड। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी उत्तराखंड। दोस्तों, संस्कृत 2010 से उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है। फ्रेंड्स, संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए संस्कृत ग्रामों की स्थापना की जाएगी। किमोठा गांव चमोली और भंटोला गांव बागेश्वर में पायलट प्रोजेक्ट के तहत ये संस्कृत गांव भी स्थापित किए जा चुके हैं। दोस्तों, संस्कृत को देववाणी या सुरभारती कहा जाता है और 2005 में यह शास्त्रीय भाषा घोषित की जा चुकी है। दोस्तों, संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं में इसे सम्मिलित किया गया है। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं पैंतीसवें क्वेश्चन की ओर। 2020 में इंद्रीस बाबा का निधन हो गया है, वे किस खेल से संबंधित थे? और आपके ऑप्शन हैं A cricket, B volleyball, C football या फिर डी टेनिस। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी फुटबॉल। दोस्तों, इंद्रीस बाबा उत्तराखंड के फुटबॉल कोच रह चुके हैं। ये देहरादून फुटबॉल एकेडमी द्वारा उत्तराखंड फुटबॉल रत्न अवार्ड 2020 का बेस्ट फुटबॉल कोच और प्रमोटर का पुरस्कार भी जीत चुके हैं। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं छत्तीसवें क्वेश्चन की ओर। बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन का संबंध किस जिले से है? और आपके ऑप्शन है A Almora, B Pithoragarh, C Nainital या फिर डी चमोली। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी अल्मोड़ा। दोस्तों, अल्मोड़ा के निवासी लक्ष्य सेन एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। इनका चयन थॉमस कप और उबेर कप के लिए भारतीय टीम में हुआ है। दोस्तों, लक्ष्य सेन के भाई चिराग सेन भी इंटरनेशनल बैडमिंटन प्लेयर हैं। लक्ष्य 2018 के एशिया जूनियर चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल विजेता रहे हैं। दोस्तों, यह कोसी पुनर्जनन अभियान के ब्रांड एम्बेसडर भी चुने गए हैं। दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं सैंतीसवें क्वेश्चन की ओर। प्रदेश का दूसरा और कुमाऊं का पहला एसडीआरएफ प्रशिक्षण केंद्र किस जिले में बनाया जाएगा? और आपके ऑप्शन हैं A Bageshwar, B Champawat, C Nainital या फिर डी अल्मोड़ा। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी चंपावत में। दोस्तों, उत्तराखंड का पहला SDRF state disaster response force प्रशिक्षण केंद्र देहरादून में स्थित है। दोस्तों, 2013 में केदार घाटी आपदा के बाद 21 जुलाई 2013 को एसडीआरएफ का गठन किया गया था। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं अड़तीसवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड में किस स्थान पर डिफेंस हब बनाया जाएगा? और आपके ऑप्शन हैं A Lansdowne, B Dehradun, C Pithoragarh या फिर डी हल्द्वानी। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी देहरादून में। फ्रेंड्स, उत्तराखंड के देहरादून में डिफेंस हब बनाए जाने की योजना प्रस्तावित है। दोस्तों, चमोली, उत्तरकाशी और पिथौरागढ़ में एयर डिफेंस रडार व एडवांस लैंडिंग ग्राउंड बनाए गए हैं। सैन्य उपकरणों के उत्पादन हेतु डिफेंस उद्यम पॉलिसी भी तैयार की जा रही है। दोस्तों, इसमें उद्यमियों को निवेश के लिए प्रोत्साहन दिया जा रहा है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं उनचालीसवें क्वेश्चन की ओर। कोविड 19 के कारण राज्य में लौट रहे प्रवासियों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए उत्तराखंड सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? और आपके ऑप्शंस हैं A PMEGP, B PSY, C MSY या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी एमएसवाई। दोस्तों, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना यानी एमएसवाई में विनिर्माण और सेवा क्षेत्र में ऋण पर लगभग 10 से 25 प्रतिशत तक अनुदान दिया जाएगा। दोस्तों, विनिर्माण क्षेत्र के लिए परियोजना लागत की सीमा 25 लाख रखी गई है और सेवा क्षेत्र के लिए 10 लाख। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं चालीसवें क्वेश्चन की ओर। टिहरी के टिहरी जिले के जिलाधिकारी मंगेश घिल्डियाल को कौन सी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी गई है? और आपके ऑप्शन हैं ए आपदा प्रबंधन, बी कोविड नाइन्टीन, सी प्रधानमंत्री कार्यालय या फिर डी सचिवालय। और दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी प्रधानमंत्री कार्यालय। फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री कार्यालय में इन्हें अंडर सेक्रेटरी की जिम्मेदारी दी गई है। ये 2012 के आईएएस अधिकारी है। दोस्तों, मंगेश घिल्डियाल केदारनाथ पुनर्निर्माण कार्यों में सक्रिय भूमिका निभा चुके हैं। फेम इंडिया मैगजीन में प्रेरक जिलाधिकारियों की श्रेणी में इन्हें सबसे लोकप्रिय जिलाधिकारी बताया गया। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं इकचालीसवें क्वेश्चन की ओर। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी स्टार्टअप रैंकिंग 2019 में उत्तराखंड को, उत्तराखंड कौन से स्थान पर रहा? और आपके ऑप्शन हैं ए नौवें स्थान पर, बी बारहवें स्थान पर, सी बीसवें स्थान पर या फिर डी पंद्रहवें स्थान पर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी नौवें स्थान पर। फ्रेंड्स, 2018 की इमर्जिंग श्रेणी से अपग्रेड होकर 2019 में एस्पायरिंग श्रेणी में उत्तराखंड ने स्थान प्राप्त किया है। दोस्तों, स्टार्टअप रैंकिंग में उत्तराखंड का नौवां स्थान रहा है। उत्तराखंड के साथ एस्पायरिंग श्रेणी में शामिल अन्य राज्य हरियाणा, झारखंड, नागालैंड, पंजाब और तेलंगाना है। दोस्तों, बेस्ट परफॉर्मेंस श्रेणी में गुजरात और अंडमान निकोबार रहे और टॉप परफॉर्मेंस श्रेणी में कर्नाटक और केरल। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं बयालीसवें क्वेश्चन की ओर। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के अनुसार शीर्ष पांच महंगे राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? और आपके ऑप्शन हैं ए पांचवां, बी चौथा, सी थर्ड या फिर डी फर्स्ट। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी फिफ्थ। दोस्तों, केंद्रीय सांख्यिकी मंत्रालय द्वारा जारी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में उत्तराखंड पांचवें स्थान पर रहा। उत्तराखंड एक साल में पांच महंगे राज्यों की सूची में शामिल हुआ है। फ्रेंड्स, महंगाई दर में सात दशमलव नौ तीन प्रतिशत का इजाफा देखने को मिला है। ग्रामीण क्षेत्रों में महंगाई दर आठ दशमलव दस प्रतिशत, शहरी क्षेत्रों में सात दशमलव छह आठ प्रतिशत रही। दोस्तों, पांच सबसे महंगे राज्य हैं असम, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तेलंगाना और उत्तराखंड। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं तैंतालीसवें क्वेश्चन की ओर। प्रदेश में मुख्यमंत्री सौर ऊर्जा स्वरोजगार योजना कब लागू की गई है? और आपके ऑप्शन है ए बीस सितंबर, बी बाईस सितंबर, सी तेईस सितंबर या फिर डी अठारह सितंबर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी 22 सितंबर को। दोस्तों, पूरे प्रदेश में 25 किलोवाट क्षमता के सोलर प्लांट लगाने की यह योजना है। राज्य सरकार द्वारा सीमांत जिलों में 30 प्रतिशत और पर्वतीय जिलों में 25 प्रतिशत तक तथा अन्य जिलों में पंद्रह प्रतिशत तक अनुदान दिया गया है।
दोस्तों, इस योजना के तहत 15 साल के लिए कम ईएमआई पर ऋण की सुविधा प्रदान की जाएगी। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं चौवालीसवें क्वेश्चन की ओर। हिमालयी क्षेत्र का पहला पहला जियोथर्मल एनर्जी प्लांट कहाँ लगाया जा रहा है? और आपके ऑप्शन हैं A Uttarakhand, B Himachal Pradesh, C Sikkim या फिर डी जम्मू कश्मीर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी उत्तराखंड। दोस्तों, जोशीमठ चमोली के समीप तपोवन में गर्म पानी का झरना प्लांट लगाने के लिए चयनित किया गया है। दोस्तों, झरने से बिजली का उत्पादन भी किया किया जाएगा। वाडिया हिमालय भूविज्ञान संस्थान में पावर प्लांट लगाने के लिए जयदेवम एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए जा चुके हैं। Friends, Wadia institute of Himalayan geology 1968 में स्थापित किया गया था। 1976 में इसे देहरादून में शिफ्ट किया गया। फ्रेंड्स, इसके वर्तमान निदेशक कलाचंद साई हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं पैंतालीसवें क्वेश्चन की ओर। मुख्यमंत्री द्वारा किस जिले में उत्तराखंड के पहले सिटी फॉरेस्ट आनंदवन का लोकार्पण किया गया है? और आपके ऑप्शन हैं A Chamoli, B Dehradun, C Almora या फिर डी बागेश्वर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी देहरादून। दोस्तों, 22 सितंबर को देहरादून में आनंद भवन का लोकार्पण किया गया। Uttarakhand city forest Anandwan Jhajra one range परिसर में स्थित है। फ्रेंड्स, नेचर एजुकेशन सेंटर के रूप में इसे विकसित किया गया किया जाएगा। पर्यटकों के लिए यह एक आकर्षण का केंद्र बनेगा। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं छियालीसवें क्वेश्चन की ओर। आयुष्मान योजना में फ्रॉड रोकने और अस्पतालों को क्लेम भुगतान करने में उत्तराखंड को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? और आपके ऑप्शन हैं ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा या फिर डी चौथा। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी पहला स्थान। दोस्तों, आयुष्मान योजना, आयुष्मान भारत योजना 23 सितंबर 2018 को शुरू की गई थी। उत्तराखंड में 25 दिसंबर 2018 को अटल आयुष्मान योजना के नाम से इसे लागू किया गया। फ्रेंड्स, प्रदेश के सभी 23 लाख परिवारों को आयुष्मान योजना में 5 लाख रुपए तक की इलाज की सुविधा प्रदान की जा रही है। एनएचए यानी राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण द्वारा फ्रॉड रोकने और क्लेम भुगतान में उत्तराखंड को देश का पहला राज्य घोषित किया गया है। फ्रेंड्स, इसी के साथ बढ़ते हैं सैंतालीसवें क्वेश्चन की ओर। 2020 में विधानसभा में उत्तराखंड तकनीकी विश्वविद्यालय संशोधन अधिनियम 2020 पारित किया गया है। इसके तहत यूटीयू का नाम किसके नाम पर रखा गया है? और आपके ऑप्शन हैं A Devidutt Pant, B Madhav Singh Bhandari, C Soban Singh Jeena या फिर डी गौरा देवी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी माधो सिंह भंडारी। दोस्तों, यूटीयू का नाम माधो सिंह भंडारी के नाम पर रखा गया है।
यूटीयू यानी उत्तराखंड टेक्निकल यूनिवर्सिटी। इसकी स्थापना 27 जनवरी 2005 को देहरादून में की गई थी। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं अड़चालीसवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड के किस संस्थान को एनएमआईसीपीएस के तहत टेक्नोलॉजी हब मिलने जा रहा है? और आपके ऑप्शन हैं A W I H G, B I I T Roorkee, C U T U या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी आईआईटी रुड़की को। दोस्तों, NMICPS national mission of interdisciplinary disciplinary cyber physical system है। भारत में सीपीएस प्रौद्योगिकी के प्रचार में प्रसार में तेजी लाने और विज्ञान को प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा एनएमआईसीपीएस की स्थापना की गई थी। फ्रेंड्स, आईआईटी रुड़की को एनएमआईसीपीएस के तहत टेक्नोलॉजी हब बनाया जा रहा है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की ओर से स्थापित किए जा रहे 25 केंद्रों में से आईआईटी रुड़की को एक केंद्र चुना गया है। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं उनपचासवें क्वेश्चन की ओर। उत्तराखंड पर्यटन विकास बोर्ड यूटीडीबी ने टिहरी झील में एडवेंचर खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? और आपके ऑप्शन हैं A N I M, B I T B P, C S S B या फिर डी इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी आईटीबीपी। दोस्तों, आईटीबीपी पर्यटन विभाग के साथ मिलकर Rajiv Gandhi adventure sports academy में एडवेंचर स्पोर्ट्स गतिविधियों less land base adventure centre, water base adventure centre, aerobase adventure centre के निर्माण पर काम करेगा। दोस्तों, यूटीडीबी यानी उत्तराखंड tourism development board Uttaranchal पर्यटन विकास परिषद अधिनियम 2001 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। फ्रेंड्स, पर्यटन विकास बोर्ड की स्थापना करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड ही है। दोस्तों, 2001 में उत्तराखंड को पर्यटन प्रोत्साहन के लिए पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिया जा चुका है। तो दोस्तों, अब बढ़ते हैं आज के आखिरी और पचासवें क्वेश्चन की ओर। देश का पहला स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर किस राज्य में बनाया जा रहा है? और आपके ऑप्शन हैं A Uttarakhand, B Sikkim, C Jammu Kashmir या फिर डी हिमाचल प्रदेश। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी उत्तराखंड। दोस्तों, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान के प्रवेश द्वार भैरव घाटी व लंका पुल के बीच सिक्योर हिमालयन परियोजना के तहत स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर बनाया जा रहा है। दोस्तों, स्नो लेपर्ड की उत्तराखंड में पहली बार गणना भी की गई। सेंटर्स का डिजाइन नीदरलैंड के architect professor N A Finistra द्वारा तैयार किया गया है। तो फ्रेंड्स, अब बारी है पिछले वीडियो में पूछे गए सवाल की। तिलाड़ी कांड कब घटित हुआ था? और आपके ऑप्शन हैं ए 21 मई 1930, बी 30 मई 1930, सी 25 जुलाई 1931 या फिर डी 25 मई 1930। तो फ्रेंड्स, जिन जिन लोगों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है उनके नाम है विकराज सिंह, दीपी पुनेठा, पूजा बोहरा, नवीन जोशी, गुलाम फरीद, प्रिंस परिहार, पूजा कोरी, ध्रुव युगल कापड़ी, मंजीत बिष्ट, मिष्टी विक्रम कुमार, दीपेंद्र रावत, बब्बी बोहरा, सुमन टमटा, प्रेम मेहरा, दीप बेड़वाल, अशोक कोहली, जलदीप चौहान, अमित नेगी, बलबीर सिंह, प्रीतम नेगी, नरेश रावत, पूनम पंत, निशा गोस्वामी और हर्षिता नेगी। तो फ्रेंड्स, आप सभी को UK Study Circle की ओर से बहुत बहुत बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी 30 मई 1930 को तिलाड़ी कांड घटित हुआ था। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे यानी आज के सवाल की ओर। तो दोस्तों, आज का हमारा सवाल है, नेपाल से उत्तराखंड के कितने जिलों की सीमा लगती है? और आपके ऑप्शन हैं ए तीन, बी चार, सी पांच या फिर डी छह। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, आज रविवार है तो आज 3 बजे टेलीग्राम चैनल पर परीक्षा का लिंक डाला जाएगा जो कि यूकेएसएससी के पैटर्न पर आधारित होगी। तो दोस्तों, अगर आप उत्तराखंड के उत्तराखंड से संबंधित किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रही हो कर रहे हो तो ये परीक्षा जरूर दें। इसे देने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और वहाँ पे 3 बजे हम एक लिंक प्रोवाइड करेंगे और उस लिंक पे क्लिक करके आप सीधे परीक्षा दे सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़रूर ये परीक्षा दें। तो मिलते हैं कल की वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।